वेलकम दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल पढ़ाय लिखाई पे विद मी वरेंदर तो देखे अभी क्या हुआ है एक न्यूज काफी हाइलाइट में चल लगी आज कल तो उसके बारे मैं हम डिसकस करने वाले है तो देखे न्यूज क्या है तो एक जगा है यूपी मे पर निर्णय होने वाला है वो एक्जिक्यूट होने वाला निर्णय है तो उसके बारे में डिसकस करने वाले हैं तो देखे हुआ क्या था पहले यह जान लेते हैं अपरेल 14 और 15 की रात को क्या हुआ था 14 अपर 2008 की बात है यहां पर एक समनम है यह जो लेडी आप देख पा और उनको क्या कर दिया कुलहारी से धारदार हतियार से काड दिया क्या इसने अकेले काड दिया होगा अपने फैमिली मेंबर्स को तो ऐसा नहीं है उसने किसी की मदद ली थी तो यह जो चितर आप देख पारें साइड में इनका नाम है सलीम ठीक है तो इस औरत ने जिसका क्या प्रॉबलम से परिवार के और इनके बीच में ऐसा क्यों हुआ चलिए आगे चलते हैं तो देखे हुआ क्या था सबनम एंड सलीम वर फाउंड गिल्टी इनको ये कसूर भा ठहराए गए हैं किलिंग हर पैरेंट्स इसने सलीम ने मिलके सबनम के साथ सबनम के ही पैरें इने का एक चोटा सा बच्चा था मासूम सा बच्चा था उसको धारदार हटियार से उसक गला काटके इनूने मार डाला थीक है तो इस सिल्चल में ये केस चला था ठीए कहां के यह भावन केड़ी 502 है गाउन इनका होगा थीक तो वहां के हैं बेलेज ऑफ अम्रोहL डिस् relationship, यानि की relationship के समणन्द के brode में थे तो ये जो सबनम थे और सलीम ते दोनों आपस में प्रेण करते थे इनके brode में थे, परिवार वाले वो नहीं चाते थे, कि ये समण आगे कायम हो या इन दोनों की सादी हो पायागे तो ऐसा क्यों नहीं चाते थे और सबनम के बारे में जान लिजे कुछ, तो ये सबनम जो है, एक post graduate है, यानि post graduate degree नोने लिए है two subjects, दो subject में कौन-कौन से, इंग्लिस में, ठीक है, और साथ इसाथ geography, यानि कि भुगोल में, तो ये दो subject से post graduate है, यानि एक पढ़ी हुई स्तरी, इतना अच्छा पढ़ी हुई और ऐसा काम उसने किया ठीक है और यह क्या है सिक्सामित्र तो उत्तर प्रदेश में आप जानते है कि एक टीचर हथे है जिनका नाम होता है सिक्सामित्र प्रवा देख है तो यह टेंप्रेरी हुआ करते थे तो एक गौर्ण्मेंट प्रवर्मे Parl+. Kingdom तीचर सथी इन्हों ने ऐसा काम किया कििसके साथ मिलके सलीम के सानल कि इनके परिवारबारे इनके संबन को नहीं मानते थे उसको पर सब्सक्राइब पर्लीन सब्सक्राइब संबर करेंडा years लेकिन जब दवा पड़ा तो इनूंने अपना क्राइम कबूल कर लिया ठीक है, ओर इसनुने क्या बता है, family member drink milk list, यानि दूद में गोलिया मिलाके, नसीली दवाईय मिलाके, नेन की गोलिया मिलाके अपने परिबार के मेंबर्स को किसने दिये, सबने दे दी. ठीक है और बाद में ये सारा पूरा हत्या कांड इन्हों ने रच डाला अब सलीम के बारे में जाल नहीं दिये भई सलीम एक क्लास 6 ड्रॉप आउट यानि कक्सा 6 तक वो पढ़े हुए थी या कक्सा 6 में उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी थी यानि कि लकड़ी का काम करते हैं लकड़ी की चिराई बगेरा का जो काम होता है कुछ पार्ट्स बनाए जाते हैं जैसे उस टाइप का ये काम करे हुए थी यानि सबनम के कंपरिजन में देखा जाए तो इसको अनपड़ ही का जाएगा एक तरह से वह सब वो पॉस्ट करते कंप लाइब करते कि जैसे होता है जाता है जborला के बाद हाइब कर्ड जता है ऑड्र आप अंदरे में सुप्रेम कोड ने अफेल्ड किया था अलाबाद हाइट जज्मेंट यानि अलाबाद हाइट का जो निर्ना था इसको मृत्यू दंड म्रत्यू दंड को इनको कोई भी राहत नहीं दी है और आप समझे इतने लोगों साथ मेंबर्स का इसनोंने मडर किया था कतल किया था तो इनको साथ ये मिलना भी नहीं चाहिए था ठीक है अब आप ये समझे एक पॉस्ट गैजूएट परसन अगर ऐसा काम कर रही है एक महिला तो ये माना जात लेकिन ये पढ़ी लिखी महिला पॉस्ट गैजूएट महिला ऐसा काम कर रही है तो कहीं न कहीं प्रसन चींज इस बात पर उठता है कि हम लोग आज की डेट में किस लेबल की पढ़ाई कर रहा है क्या पढ़ाई लिखाई से मानपता नाम का सब्द मिट गया यानि उसमें मानपता नहीं रह गई तो ये चीजे भी हमारी इंपुट होने चाहिए उसमें डलनी चाहिए ठीक है यानि पढ़ाई लिखाई के साथ मानपता भी बच्चों को सिखाई जानी चाहिए ताकि ऐसे केसिस कम हों ठीक है चले ये तो अलग इस्यू हो गया है तो फिलाल आगे करते हैं इस चीज़ों पर हुआ क्या ठीक है कंविक्टे क्लिंगो सेविन मेंबर्स ऑफर फैमिली इन 2008 ठीक है इनके फैमिली मेंबर्स के नाम दिए गया है सौकत अली इनके फादर का नाम था मदर हासमी थी एल्डर बोदर था उंकी भांजी थी और ये देखिए टैन प्रेम पसंग में इतने लोगों की जान ले लित और ये जाहिर सी बात है इंटेंस हीट में किया गया क्राइम नहीं लगता कि अचानक से कोई दिमाग गरम हुआ या कुछ हो गया नहीं यह बैल प्लान मडर था बिलकुल सोच समर्ज के यह किया गया था तो ऐसा आप नहीं मैं वह काम उसमें प्र andrai को अपनी याची बी समय सम्मिट की ती लेकिन रास्ट्पति उस Need जो थे प्रेसिडेंट थे प्रणम मुखर जी तो उन्होंने में इनकी याचिगा खारे कर दीती तीक है साइद आप लोग भी समझ सकते हैं कि भाई हाँ इसमें कुछ उसको सेप करने का या मरसी प्रवाइड करने का कोई साइद इसको तुक भी नहीं बनता इन सब चीज होग सब आना, तो गώρα को मरत्यु धंड के सब्सक्राइब करने की सकते हैं तो उन्होंने कुछ नहीं कि र tack सेखे और म्रथियुए या समय यानि जब यह क्राइम हो था जिस समय इनको जेल हुई यह पकड़े गए उस समय यह प्रेगनेंट थी ठीक है उनका एक बच्चा जो कि अब्च्छा हो चुका बच्चा हो चुका है तो 12 साल का हो चुका यानि चलते-चलते बहुत टाइम हो गया यानि प्रोसिजर फोलो क को दया चीका को खारीज कर दिया था इन जन्वरी 2020 सुप्रीम कॉर्ड बैंच हैड़ेट बाई सीजे उसके बाद भी इन्होंने क्या क्या सुप्रीम कॉर्ड में दुबारा से पेटिशन डाली कि भाई हमें कुछ दया चीका हमारी सजा माफ की जाए कम से कम फांसी तो माफ कर ही दी जाए तो चीफ जस्टेश थे उसमें सी जी आई एस ए बोबडे इन्होंने भी डैस सेंटेंस को बरकारा रखा यानि अब इनको म्रत्यु दंड लग रहा है कि मिल ही जाएगा तुदेखो भाई म्रत्यु दंड बैसे और बहुत सारे कैसे हुए है कुछ लोगों म्रत म्रत्यु दंड दे दिया जाता है ठीक है तो यह पहली महिला हो जाएंगी जिनको भारत में शुतंत्र भारत में मरत्यु दंड दिया गया होगा तो यह जानने जिए यह उसकी कगार पर लग रहाNew काफी करीब मामला दिख राया हाल-फिलन अभी तो देखे इनको जानिए इनों को सायद आपने पहले भी जाना हो इनका नाम है पवंज कुमार ठीक है ये पवंज जलाद है जो फांसी देते हैं निर्भया केस में भी इनने फांसी पर लटका था बहुत सारे लोगों को ये फांसी पर लटका चुके हैं तो देखें फांसी हमारे देश में आप जानत महिलाओं को फासी दी जा सकती है सूली पर लटका जा सकता है तो बाई ऐसी जल कहा है मत्फुरा में यह कोang कॉण करते हैं अगर थेखरा FE होती है तब यह बन जाएंगी नहीं तो यह पॉइंट तो आपका एक्जाम में ट्रेंड कर सकता है कि मत्हुरा में ही ऐसी जेल है ठीक है और यह पवंजल लाद है यह कहां के मेरट के है ठीक है तो भाई इन्हों निर्वया गेंग रेप केस में बहुत सारे लोगों को फांसी पर चड़ाया था ठीक है चलिए आगे चलते हैं और कुछ जा लेता है कॉंस्टिटूशन सम्मिधान इस विश्चा में क्या कहता है तो सम्मिधान यह पॉइंड़ स्पीक क्योंगि हाइलेटेद ९ोज है तो आगामी जितने उसकी माफ कर सकते हैं उसकी सजा को कम कर सकते हैं या टाइमिंग घटा बड़ा सब चेंज कर सकते हैं मतलब बैरिबल कर सकते हैं तो यह कौन से आर्टिकल के इंतरगत आता है आर्टिकल 72 ठीक है Constitution of India या उनिस सो उलनचास यह भी आपको ध्यान रखना थीक है तो पावर और प्रेसिडेंट के बारे में इसमें जिक्र क्या गया गया ग्रांड पार्डन यानि माफी दे सकते हैं पूंड तर माप कर सकते हैं और कम्यूट और संटेंस इंस सर्टेंट कैसे अब यह सब चीज़े क कम्यूट अब एनी परसन कन्विक्टेड और एनी ओफेंस मरत आपकी कहने का है पूंड तर माफ कर दे सजा को उसका कार रेकाल कम कर दे या जो उसको सजा दी गई है उसकी कठोरता को कम भी कर सकते हैं ठीक है तो इस तरह से भी हो सकता है या कुछ समय के लिए उसको टाल सक सकते हैं कुछ समय के लिए ठीक है तो ऐसा भी सारी पाबर्स होती है प्रैसिडेंट के पास यह सभी केसें होती है लेकिन राज्यापाल के पास म॥ हिए सारी पावर नहीं होती है और यह किसी का क्उड माखिण होता है या उसको किसी सैनिक को मरत्युदंद दिया जाता है तो उस केस में भी राज्यपार के पास ये विसे साधिकार होते हैं तो ये कुछ important points होते हैं ठीक है तो देखे भाई देश की पहली महिला अगर ये बनेंगी तो इससे आने वाले वीडियो में आगे भी हम बताएंगे कि पहली पहली बार किस-किस महिला का नाम किन-किन बजहों से सुर्ख्यों माया यानि देश में पहली महिला आये से ओफिसर कौन थी या बहुत सारे हैं पांट अबरिस्ट पर चड़ने वाली इस टाइप के वीडियो भी आपके आने वाले समय में सामने आएंगे तो और भी वीडियो देखने के लिए और भी जानकारी देखने के लिए देखते रही हमारा चैनल पढ़ाय लि धन्यवार